नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory adda पर स्वागत है। आप सभी को पता है कि BSF head constable ministerial और एसआई STENO की एग्जाम डेट 27 नवंबर अभी तक, मतलब आज की डेट तक तो फिक्स है 27 नवंबर। अगर 27 नवंबर को हो जाता है, सब कुछ बेटर तरीके से हो रहा है, एग्जामिनेशन करा रही है बीएसएफ, अगर 27 नवंबर को करा देती है, जिस तरह से अभी तक नोटिफिकेशन में बताया गया कि करा ही देगी, तो 27 नवंबर को अगर हो जाता है तो आपके पास एक प्लान होना चाहिए जो आपके एग्जाम को क्लियर कर दे, जो आपको अदर बच्चे से डिफरेंट बनाएगा, जो अदर बच्चे से आपको सिलेक्शन दिलाएगा, ताकि आप एक भीड़ से अलग होके एक सही राह पे जाके सही तरीके से पढ़कर सिलेक्शन लो। तो आज की वीडियो में हम पूरा 25 दिन का प्लान देखने वाले हैं कि 25 दिन में आपको करना क्या है, आपको पढ़ना कैसे है, जैसे मैंने तैयारी की, मैंने सिलेक्शन लिया लास्ट टाइम पे, जैसे मैंने पढ़ के, क्योंकि जो ये लास्ट टाइम होता है ना, ये बहुत ही क्रूशियल टाइम होता है, ये आपकी डेस्टिनी डिसाइड करेगा कि आप आईटी मतलब बीएसएफ में जाओगे कि नहीं जाओगे, यही 25 दिन आपके डिसाइड करेंगे। तो इस वीडियो में पूरी हम डिस्कस करने वाले हैं, एग्जाम को पूरी तरह से समझने वाले हैं, पूरी तरह से क्रैक कैसे करना है, सारी बातें करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम क्लासेस भी प्रोवाइड कर रहे हैं। Telegram group से जुड़ जाना, उस पर पीडीएफ वगैरह मिल जाएगी। Instagram पे मुझे फॉलो कर लेना अगर पर्सनली जानना चाहते हो। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, BSF head constable ministerial SI steno का एग्जाम डेट की बात कर लूं तो अभी तक जो मैं वीडियो बना रहा हूं उसमें 27 नवंबर, और ये अभी तक एक्यूरेट डेट है। अभी तक जो नए, अभी जो नोटिस आ रहा है उसके हिसाब से तो एक्यूरेट डेट है 27 नवंबर को। और आज आपको पता है कि 2 नवंबर हो गई है, तो अगर आज से अगर हम अपना प्लान स्टार्ट करें तो 25 दिन का प्लान बनता बनाते हैं, ठीक है, 25 दिन का प्लान बनाते हैं, 25 दिन से कम ही बनेगा, मगर 25 दिन मानते हैं। तो 25 दिन के प्लान में हमें करना क्या है, देखिए सबसे पहले हमारे पास, हमें तो ये पता होना चाहिए कि हमारे पास कौन कौन से सब्जेक्ट आने वाले हैं, ठीक है। तो 25 दिन हम हो गया, तो आज का देखिए, आज का जो 2 नवंबर होगा, जो 2 नवंबर होगा, ठीक है, आज का जो दिन होगा, इसको मिटा देता हूं, 2 नवंबर, 2 नवंबर कैसा होगा ये पहले बता देता हूं, ठीक है। उससे पहले मैं आपको ये भी बता देता हूं कि हमने प्रैक्टिस सेट बनाया भी है, हमने बीएसएफ के जो भी पैटर्न है, जो भी सिलेबस है, उसकी ओरिएंटेड हमने ये प्रैक्टिस सेट बनाया है। 10 प्रैक्टिस सेट आपको 99 रुपीज में मिल जाएगा और 5 प्रैक्टिस सेट आपको 49 रुपीज मिल जाएगा। ये क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। आप इसको बाई करना चाहते हो तो नीचे whatsapp number दिख रहा होगा, उस नंबर whatsapp number पर मैसेज करके आप बाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जा सकते हो, हमारे whatsapp number मैसेज करना, प्रैक्टिस से बाई करना है। आप 49 में बाई कर सकते हो, 99 में बाय सकते हो। 49 में 5 सेट मिलेंगे और 99 में 10 सेट मिलेंगे, तो बहुत अच्छा है। तो आज आ जाते हैं टॉपिक पे। तो 2 नवंबर का जो सेट है वो कैसा जाएगा। 2 नवंबर का जो दिन है वो पूरा आपका एनालिटिक पे जाएगा, ठीक है, एनालिटिक पे जाएगा कि आपको ये देखना है अपना कि आप कहां पर हो, आज आप अपने आप को डिसाइड करो कि आप किस पोजीशन पे खड़े हो। तो आपको करना क्या है, पहले एक कॉपी लेनी है, पेन लेना है, ठीक है, जो अब मैं जो मैं बता रहा हूं, जो मैं अपनी स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, ठीक है। आपको हर पेज मतलब पांच पेज ले लेने हैं, ठीक है, पांच पेज ले लेने हैं। पांच पेज में जो टॉपिक है, और सबसे पहले आप अपने आप को डिसाइड ये कर लो कि आप हिंदी करोगे कि इंग्लिश करोगे। पहले तो ये बिल्कुल फिक्स होना चाहिए। मान लीजिए आप इंग्लिश करते हो या फिर हिंदी करते हो, ठीक है। उसके बाद आपका रीजनिंग आता है, रीजनिंग आ गया, उसके बाद आपका मैथ आ गया, फिर कंप्यूटर आ गया, फिर क्लैरिकल आ गया, ठीक है, क्लैरिकल एप्टीट्यूड आ गया। अब आपके पास पांच सब्जेक्ट दिख रहे हैं सीधे सीधे। अब आपको एक घंटे चालीस मिनट का टाइम भी मिलेगा। तो अभी दो नवंबर के दिन का जो आप पूरा दिन आप किसको डेडिकेट करोगे बताता हूं। इंग्लिश के दो पार्ट को डिवाइड कर लो, रीजनिंग के दो पार्ट को डिवाइड कर लो, मैथ के दो पार्ट को डिवाइड कर लो, कंप्यूटर के दो पार्ट को और क्लैरिकल एप्टीट्यूड के दो पार्ट को। अब इसमें यह करना है आज आपके दिन, जो भी इसका सिलेबस है, सिलेबस आपको Telegram Channel पे भी मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। आप सिलेबस उठाना, सिलेबस उठा के आप ये देखना कि आपका कौन सा टॉपिक कंप्लीट है, जो भी सिलेबस में जो है टॉपिक वो कंप्लीट कौन सा है, आप कौन सा इनकम्प्लीट है, मतलब कौन सा आपको नहीं आता। ऐसे आपको सभी में देख लेना है, मतलब कि कंप्लीट, इनकम्प्लीट, कंप्लीट, इनकम्प्लीट, ठीक है। आपको ऐसे लिख लेना है। बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, पूरा ध्यान से देखना। देखो यही आपको अलग करेगा, यही आपको एग्जाम की तरफ आगे लेके जाएगा, यही आपको सिलेक्शन की तरफ आगे लेके जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट वाले टॉपिक को लिख लेना जो भी टॉपिक है, और इनकम्प्लीट वाले टॉपिक को लिख लेना, ठीक है, ठीक है। जो आपको लगता है कि मैं कंप्लीटली बिल्कुल श्योर हूं कि आप मुझे भाई मुझे आता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है, वहां से उठाना है, ठीक है। ये दो तारीख के दिन में आपको ये कर लेना, आपके पास एक पूरा पूरा प्रोफार्मा बन जाना चाहिए कि हाँ भाई मेरे पास इतना चीजें मैं आती है, इतनी चीजें नहीं आती है। तो आपको अब ये क्या पता चलेगा, इससे क्या पता चलेगा, इससे आपको ये पता चलेगा कि अब आपको एनर्जी कहां पुट करनी है, आपको अपनी एनर्जी कहां लगानी है। जब आपको ये पता चल जाएगा कि आपको एनर्जी कहां लगानी है तो आपका फिफ्टी परसेंट काम हो गया, मतलब अब आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसे ये हो जाएगा, फिर ये चीजें हो जाएंगी, उसके बाद आपको करना क्या है कि आप ये पूरा चीजें आपने लिख ली, आपको समझ में आ गया कि हाँ भाई मेरे ये ये चीजें कमी है मेरे अंदर, मैं इनको दूर करूंगा, ठीक है, मैं इनको दूर करूंगा, मेरे अंदर कमी है। अब दो तारीख से, दो तारीख से पंद्रह नवंबर तक, ठीक है, पंद्रह नवंबर तक का जो प्लान होना चाहिए। अब पंद्रह नवंबर तक का जो प्लान होगा वो ये होगा कि आप जो आपके इनकम्प्लीट टॉपिक है, जो भी हो, इंग्लिश में हो, हिंदी में हो, ठीक है, आपके मैथ में हो, रीजनिंग में हो, कहीं पर भी जो इनकम्प्लीट टॉपिक है, उस इनकम्प्लीट टॉपिक को पंद्रह नवंबर तक आपको क्लियर करना है। चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे दिन रात पढ़ना पड़े, चाहे चौबीस घंटा पढ़ना पड़े, कुछ भी करना पड़े, चाहे एक पैर पे खड़े होकर पढ़ना पड़े, मगर आपको पंद्रह नवंबर तक खत्म कर लेना, ठीक है। पंद्रह नवंबर के बाद आपके पास बारह दिन बचेंगे, मगर बारह दिन नहीं लेके चलना है, इसको दस दिन लेके चलना है, ठीक है, दस दिन लेके, मतलब दस दिन आपके पास बचेंगे।
दस दिन यानी कि 25 नवंबर, 25 नवंबर तक आपके पास टाइम रहेगा। अब 25 नवंबर तक आपको ओवरऑल प्रैक्टिस करनी है। ओवरऑल प्रैक्टिस मतलब कि आपको रिवीजन करना है अब, ठीक है। अब आपको रिवीजन करना है। मैं आपसे 10 दिन पहले क्यों बोल रहा हूं, मतलब कि 25 तारीख तक क्यों बोल रहा हूं, ठीक है, 15 नवंबर तक हो गया। अब 15 नवंबर से 25 नवंबर के बीच में आपको रिवीजन क्यों करना है, क्योंकि अब यहां से आप देखो अब कि आपके पास 10 दिन बचे हुए हैं, 10 डेज हैं आपके पास। जो 10 डेज है ना, 10 डेज काफी है, काफी है। तो 10 डेज में आपको ये बर्डन नहीं लगेगा दिमाग में यार कि समय नहीं है, क्योंकि अगर एग्जाम से अगर 5 दिन पहले आप तैयारी रिवीजन स्टार्ट करोगे तो आपको लगेगा कि यार मेरे पास अभी चीजें मुझे नहीं आ रही है, बहुत बर्डन हो जाएगा, टेंशन में आ जाओगे। तो 10 दिन पहले करोगे तो ये रहे कॉन्फिडेंस भी रहेगा कि हाँ टाइम है, कंप्लीट कर लेंगे। जब आप रिवीजन स्टार्ट करोगे और उसके साथ ही प्रैक्टिस स्टार्ट करोगे, ठीक है, प्रैक्टिस, मैं यही इसीलिए बोला था कि हम प्रैक्टिस बैच क्यों, प्रैक्टिस जो पेपर है क्यों दे रहे हैं आपको, कि आप प्रैक्टिस करो उससे तो आपको, और जब आप रिवीजन और प्रैक्टिस करोगे तब आपको ये पता चलेगा कि आपको अभी भी क्या नहीं आता, क्योंकि कोई 100% कोई भी कंप्लीट नहीं होता। मैं भी हूं तो मेरे भी कहीं पर कुछ टॉपिक वीक होंगे, कहीं पर कुछ टॉपिक स्ट्रांग होंगे, कहीं कहीं पर कुछ टॉपिक समझ में नहीं आते होंगे। तो रिवीजन और प्रैक्टिस में वो चीजें आपको क्लियर होंगी कि अभी भी कुछ कमी रह गई है, अभी भी मैं 100% नहीं हो पाया हूं, अभी भी मैं 80% या 90% पे आ रहा हूं। प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस में नंबर आएंगे, आपको टाइम मैनेजमेंट पता चलेगा कि भाई 1 घंटे 40 मिनट में मैं कैसे टाइम मैनेज करूंगा, वो आपको प्रैक्टिस से पता चलेगा, वो कर लेना है। तो रिवीजन और प्रैक्टिस करने के बाद आपकी चीजें अपने आप को फर्निश करोगे, मतलब जो होता है ना कि धार लगाना, आप अपने आप को धार लगाओगे, अपने आप को चीजों को और चीजें अच्छी करोगे, बेहतर करोगे, और यही सब चीजें आपको एक नॉर्मल स्टूडेंट से एक अच्छे स्टूडेंट की तरफ लेके जाएगा। मतलब कि आप जहां पर हो वहां से आपको सक्सेस की तरफ लेके जाएगा। यही ये जो लास्ट के 10 दिन है, ठीक है। अब ये आपने ये कर लिया, उसके बाद आपको कोई भी घबराने की जरूरत नहीं। जब आपने ये कर लिया ना तो आपको समझ लीजिए कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा, क्योंकि आपने पहले तो सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए और रिवीजन भी कर लिया और अच्छे से कंप्लीट हो गया, प्रैक्टिस कर ली और अच्छे से हो गया, तो जोश रहेगा, कॉन्फिडेंस रहेगा। तब आप जब आप ये कर लोगे ना, तो उसके बाद अब आपको क्या करना है, ठीक है, ठीक है। अब आपको मैं और चीजें बताता हूं कि आपको ये सब चीज पूरा प्लान हो गया। ये पूरा प्लान था मेरा, मेरा पूरा जो पच्चीस सत्ताईस नवंबर तक का प्लान था, ये प्लान था। अब मैं बताता हूं कि इंपॉर्टेंट पॉइंट टॉपिक क्या है, कि आपको पढ़ना भी क्या है। देखिए इंग्लिश और हिंदी की बात करूं मैं तो आपको सिलेबस दे रखा है पूरा, मगर सिलेबस के अकॉर्डिंग से बात करूं तो क्वेश्चन पूछे कहां जाते हैं। इंग्लिश की बात करूं तो इंग्लिश का आपको ग्रामर पोर्शन पूरा पता होना चाहिए, जो भी आपका ग्रामर पोर्शन है ना, ग्रामर पोर्शन आपका पता होना चाहिए। कुछ आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स वाले भी आना चाहिए, एडम फ्रेजेस भी आना चाहिए, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ये तो आना चाहिए। मगर आप हिंदी कर रहे हो हिंदी कर रहे हो तो हिंदी में भी आपको सेम वही चीज ग्रामर आना चाहिए, संधि, समास, अलंकार, ठीक है, आपको वर्णमाला से आना चाहिए, वर्णमाला वगैरह सब कुछ आना चाहिए। हिंदी से आपको मुहावरे आना चाहिए, लोकोक्तियां आनी चाहिए, ठीक है, विलोम शब्द, समानार्थी शब्द, पर्यायवाची, ये सब चीजें आनी चाहिए। रीजनिंग में बताऊं, रीजनिंग में इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट बताऊं तो आपका एनालॉजी, ठीक है, एनालॉजी, उसके बाद आपका डायरेक्शन वाला, डायरेक्शन वाला क्वेश्चन हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, ब्लड रिलेशन भी क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन भी आते हैं, ठीक है, मिरर, मिरर इमेज वाला भी हो गया, और कुछ नंबर सीरीज वाले क्वेश्चंस भी हो गए, वो हो गए, ठीक है, और आपके टेबल वाले क्वेश्चन भी, सिटिंग अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन भी, वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको भी देख लेना। तो यहां से आप रीजनिंग के सिलेबस को भी बहुत अच्छे से देख सकते हो। मैं सिलेबस फॉलो जरूर करना, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैथ की बता दूं, मैथ में सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि परसेंटेज, परसेंटेज से बहुत अच्छे क्वेश्चन आएंगे। परसेंटेज हो गया, एवरेज हो गया, ठीक है, उसके बाद एवरेज हो गया यहां पर, और उसके बाद थोड़ा नंबर सिस्टम भी आना चाहिए आपको, ट्रिग्नोमेट्री भी, ट्रिग्नोमेट्री में ऊपर ऊपर पता होना चाहिए, पाइथागोरस का प्रमेय वगैरह ये सब पता होना चाहिए। मेंसुरेशन, मेंसुरेशन भी आनी चाहिए, एल्जेब्रा भी आना चाहिए, द्विघात समीकरण वगैरह में भी आना चाहिए कि अगर एक्स वगैरह की वैल्यू दी गई है तो कैसे निकालते हैं उसको, वो सब भी पता होना चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री होना चाहिए आपको, मेंसुरेशन में पता होना चाहिए सर्किल का, ठीक है, कैसे रेडियस निकालते हैं, कैसे क्या क्या चीजें होती हैं, ठीक है, वो सब चीजें। और आपका अगर शंकु दिया हुआ है कि अगर कोई बेलन दिया हुआ है, कोई सिलेंडर दिया गया है, ठीक है, कोई शंकु या कोन दिया गया है, तो वो सब चीजें भी आपको पता होनी चाहिए। तो आपको इस तरह से पढ़ाई करके जाना है, ये सब इंपॉर्टेंट। मतलब देखा जाए तो ओवरऑल सिलेबस में इतनी चीजें लिख दी गई हैं कि आने तो केवल 20 क्वेश्चन है और सिलेबस में लिख दी गई 50 चीजें, तो मगर हर एक सेक्शन से नहीं आ सकता ना, इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे उसमें। तो percentage, average, number system, trigonometry, mensuration, ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक में आते हैं। अलजेब्रा से एक्स की वैल्यू वगैरह निकालना, ठीक है, वर्क एंड टाइम हो गया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, वहां से देख सकते हो। चार टाइम एंड डिस्टेंस, ये भी देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आ जाते हैं कंप्यूटर से। कंप्यूटर से देखा जाए, कंप्यूटर में पहले आपको फंडामेंटल पूरा पता होना चाहिए, इनपुट आउटपुट डिवाइस पता होना चाहिए, हिस्ट्री पता होना चाहिए कि हिस्ट्री में क्या क्या आता है। उसके साथ ही साथ आपको शॉर्टकट की हो गया, ठीक है, शॉर्टकट की हमारी वीडियो मिल जाएगी हमारे चैनल पे, शॉर्टकट की हो गया, एमएस वर्ड हो गया, ठीक है, आपको इंटरनेट हो गया, इंटरनेट वेब ब्राउजिंग वगैरह से वेब ब्राउजर वगैरह के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, इंटरनेट हो गया। उसके साथ ही थोड़ा सा आप मिसलेनियस में, मिसलेनियस में जैसे कि आपको ये पता होना, थोड़ा पावर पॉइंट के बारे में पता होना चाहिए, थोड़ा सा आपको एम एस एक्सेल के बारे में पता होना चाहिए, जो जो टॉपिक नहीं भी दिए गए हैं उनके बारे में भी पता होना चाहिए। आपको वहां पर गलती नहीं करनी है, आपको कोशिश यही करनी है कि मैं वहां पर जाऊं और 100% करके आऊं और सिलेक्शन लेके आऊं। एक मौका मिलेगा और एक ही मौका आपको पूरा अपने कब्जे में लेना है, पूरा अपने मतलब कि पूरा बना लेना है उसको, ठीक है। उसके बाद क्लैरिकल एप्टीट्यूड, क्लैरिकल एप्टीट्यूड की मैंने क्लासेस करा दी है काफी सारी, आप क्लैरिकल एप्टीट्यूड वहां से भी देख सकते हो, प्रैक्टिस सेट हमारा बाय कर सकते हो, उसमें क्लैरिकल एप्टीट्यूड भी मिल जाएगा।
तो ये सब पूरी मैं स्ट्रेटेजी बोलूंगा, अगर आप इस तरह से करते हो इन 25 दिनों में, इस तरह से फॉलो करते हो, तो मैं डेफिनेटली बोल रहा हूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आप बिल्कुल ईमानदारी के साथ अपना हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट देते हो, डेडिकेटेड रहते हो, जोश रहता है, मोटिवेशन रहता है, एक विल पावर के साथ करते हो, हार नहीं मानते हो, तो पक्का आप तुरंत, मतलब मैं कह रहा हूं कि डेफिनेटली कह रहा हूं कि आप उस जॉब को छीन लोगे। वो जॉब आपको मिलेगी नहीं, वो आप आपको जॉब देंगे, बोलेंगे हाँ बेटा तुम जॉब ले लो, तुम इसके काबिल हो। कभी कभी होता क्या कि हम जॉब के पीछे बहुत भागते हैं मगर वो जॉब हमें नहीं मिलती, क्योंकि वो हमें शायद वो हमारे काबिल नहीं है। कभी कभी जॉब हमें खुद बोलती है कि हाँ मैं आप तुम्हारे काबिल हूं। तो हो सकता है आपकी इतनी मेहनत हो जाए कि जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जॉब है वो आपसे खुद आके कहे कि हाँ मैं तुम्हारे लिए बनी हुई हूं, मैं तुम्हारे, तुम इसके काबिल हो, तुम मेरे काबिल हो, ऐसा हो सकता है। तो बिल्कुल मोटिवेट रहना है, विल पावर के साथ रहना है, एक्सरसाइज करना है, ठीक है, मेंटली फिट रहना है, फिजिकली फिट रहना है, सब कुछ तैयारी के साथ रहना है। मैं और भी आगे वीडियो बनाता रहूंगा, और भी आपको मोटिवेट करता रहूंगा, और भी आपको पुश करता रहूंगा कि हाँ आपको आगे जाना है, बिल्कुल रुकना नहीं है, ठीक है। तो इन्हीं सब बातों के साथ अलविदा कर लेते हैं। practice sets buy करना हो तो बिल्कुल whatsapp number मैसेज करना, हमारा whatsapp number आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और नीचे भी दिख जाएगा। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.